नमस्कार दोस्तों, होपफुली सब कुछ अच्छा चल रहा होगा, चंगा चल रहा होगा। आप देख रहे हैं हमारा चैनल जिसका नाम अभी तक डिसाइड नहीं हो पाया है। तो चलिए आगाज़ करते हैं बेहद शानदार न्यूज़ के साथ। और सामने जो है आपको बोला जा रहा है कि वाहन चालकों को नेशनल हाईवे पर fastag की एक माह में राहत। ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ, गवर्नमेंट कह रही है। और सामने जो है सरकार ने एनएचएआई से कहा है कि आप जो है अब अपने जो लेन है national highway authority of India यानी कि नेशनल हाईवे में जो टूल प्लाजा होते हैं वहाँ पास आप क्या करेंगे, एक चौथाई लेन कर दीजिए हाइब्रिड। हाइब्रिड कहने का मतलब ये है कि आप जो यहाँ पास देख रहे होंगे fastag का लेन और सामने आपके कैश काउंटर वाला एक लेन है, इधर क्या है एग्जिट टूल का लेन है, ठीक। तो इस प्रकार के जो लेन है आप इसमें से आप जितने जो इतने सारे खूब सारे लेन है आपने केवल यहाँ पास दो आप देख रहे हैं, तो आप इसको ऐसा कीजिए कि जो ब्लू वाले भी लेन है ना इनको भी आप परिवर्तित कीजिए किसमें, fastag में। और कितने करना है तो एक चौथाई करना है, यानी कि अगर आप देखेंगे बारह लेन अगर आपके जो है शहर कस्बे महानगर में है तो उसमें से एक चौथाई यानी कि आपको तीन लेन कर देने हैं कितने fastag के। तो fastag जो होता है वो कुछ नहीं होता है, एक प्रकार का चिप होता है। आप देखेंगे ये रेडियो फ्रिक्वेंसी पर काम करता है। इसकी टेक्नोलॉजी आप बोलेंगे तो आरएफआईडी, ठीक। रेडियो फ्रिक्वेंसी पर ये एक प्रकार की चिप है जो गाड़ी के विंड स्क्रीन पे लगा दी जाती है, कार की विंड स्क्रीन पे लगा देते हैं हम लोग यहाँ पास इस तरीके से। तो ये रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन पे काम करता है। रेडियो फ्रिक्वेंसी इस बात का ध्यान रखेंगे। तो ये गाड़ी की कुछ इस प्रकार लगा दी जाती है और गाड़ी जो है कभी भी अब टूल प्लाजा से गुजरेगी तो ये रीड कर लेगा। उससे पहले आप यहाँ पास ये देखिए कि रेडियो फ्रिक्वेंसी की एक पहचान का स्टिकर होता है और विंड स्क्रीन पर लगा दिया जाता है। काम कैसे करता है तो आप देखिए ये आरएफआईडी की एक कार लगी हुई है, यहाँ पास ये टूल प्लाजा में एक बंदा बैठा हुआ है और ये अपना यहाँ पर डंडा लगाया हुआ है, ठीक है। गाड़ी आ रही है अभी तो ये लगा हुआ है। अब होगा क्या <clears throat> कि ये आरएफआईडी की चिप लगी है, यहाँ पास आरएफआईडी रीडर है, यहाँ पास आप देख लीजिए आरएफआईडी रीडर है, ये रीड कर लेगा, यहाँ से रेडियो फ्रिक्वेंसी निकलेगी और ये रीड कर लेगा इस चिप्स को। किससे पता चल जाएगा कि हाँ ये व्यक्ति है। और देखिए यहाँ कार के अंदर जो है जो नहीं बना हुआ व्यक्ति, वो मान लीजिए कि यहाँ पास एक व्यक्ति है जो बैठा हुआ है, ठीक। अब ये जो व्यक्ति है इसके जो है ये एक वॉलेट, यानी कि जैसे कि आप जानते हैं कि पेटीएम कैसे काम करता है, ठीक है उसी प्रकार का काम है। पेटीएम हो गया या फिर फ़ोनपे हो गया, जैसे जो वो काम करते हैं, जैसे वो काम करते हैं वैसे ही सेम जो है यह काम करेगा, ठीक। तो इसमें होगा क्या कि <clears throat> एक व्यक्ति जो है, ये जो बंदा है यहाँ पर जो अंदर बैठा हुआ है, इसके वॉलेट में रहेगा पैसा, किससे, R F I D. R F I D वाला जो है, यानी कि आप कहेंगे fastag का एक वॉलेट रहेगा, इस बंदे के पास एक fastag का वॉलेट रहेगा और जैसे ही ये इसकी कार यहाँ पास पहुँचेगी तो इसके जो fastag का वॉलेट है ना, वहाँ से जो है पैसा कट हो जाएगा। ये कैसा हो गया, जैसे कि फ़ोन पे आप यूज़ करते हैं या फिर गूगल पे यूज़ करते हैं, आपका एक वॉलेट रहता है और उससे जो है वो पैसा कट जाता है। एयरटेल का आप यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है, जैसे ही आप कहीं भी गए, किसी भी दुकान में आपने किसी भी सामान को खरीदा, चाय पीने गए, ठेले से कुछ सामान लेने गए, जैसे ही आपने खरीदा आप सामने उसको शो करते हैं, वो रीड कर लेता है और रीड के बाद वो पैसा कट जाता है। ठीक यही काम होगा। ये जो चिप है यहाँ पास रेडियो फ्रिक्वेंसी से लोग वर्क करेंगे, आपस में आदान प्रदान होगा डाटा का, और जैसे ही आप यहाँ से गुजरेंगे तो टूल का पैसा जो आप पहले कैश में देते थे यहाँ पास रुक के, कैश काउंटर में, तो ये जो है अब आपका क्या होगा कि डायरेक्ट जो है वो पैसा कट जाएगा, ठीक। तो ये है, इससे काम क्या होगा आप देखिए, बूथ और वायरलेस स्वचालित तरीके से शुल्क कट जाएगा, ये बात क्लियर हो गई आपको। और क्या है कि अब ये 2017 से सभी कारों पर ही अनिवार्य कर दिया गया है, जो ये कार थी 2017 से अनिवार्य कर दिया गया भैया, बनने वाली कार के ऊपर अनिवार्य कर दिया, ठीक। ये बात आपको एकदम समझ में आ जानी चाहिए। तो आप बताएंगे कि आपका जो वॉलेट है, यानी कि ये जो बंदा है जो कि लग रहा है कि बैठा हुआ है, मतलब ये खड़ा है यहाँ पर बंदा जो अंदर है, इसके कार के बैठा हुआ है ये बंदा, तो ये देखिए आपको पता चलेगा कि आपके पास वॉलेट है। तो आपने ये बताना है कि आप कितना पैसा रख सकते हैं भैया वॉलेट में। तो आप बताइए कि हाँ बिल्कुल पैसा रख सकते हैं, कितना। अगर आपका प्रीपेड वॉलेट है और आपने केवाईसी करवा लिया है, ठीक है, केवाईसी नॉर्म होता है, अगर आपने केवाईसी करा लिया है तो एक लाख से ज़्यादा आप राशि नहीं रख सकते, लेकिन अगर आपने केवाईसी नहीं कराया तो बीस हज़ार से ज़्यादा नहीं रख सकते। तो जो बंदा है जिसकी कार है, इतनी शानदार कार जो मैंने खुद से बनाई है, तो ये जो है <coughs> अगर इसने रखना पैसा, आपने अगर केवाईसी नहीं कराया है तो आप कितना रख सकते हैं, बीस हज़ार। अब करवा लिया है तो कितना, एक लाख, इतना आप पैसा रख सकते हैं किसमें, वॉलेट पे, ठीक। अब आप बोलेंगे कि आपको प्राप्त करना है तो कैसे खरीदे जाके, तो आप जाइए बैंक में जाइए, लेकिन एक बात ध्यान रखिए, एसबीआई से अगर आपने ख़रीदा है, ठीक, तो आपको एसबीआई में ही रिचार्ज कराना पड़ेगा अपने उससे। एचडीएफसी से ख़रीदा है तो आपको एचडीएफसी में ही रिचार्ज कराना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एचडीएफसी का अगर आपने fastag खरीदा तो एसबीआई से रिचार्ज करा सके, ठीक। इस प्रकार का काम नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ऐसी सुविधा दी भी नहीं गई है। तो फिलहाल बैंक में आप जाइए, बैंक से आप fastag खरीदिए, fastag को अपनी कार पर लगाइए, उसके बाद फिर टोल प्लाजा से गुजरिए, टोल प्लाजा में रीड कर लेगा और काम बहुत जल्दी आसानी से हो जाएगा। क्या है fastag लेन की सुविधा, <clears throat> अगर आप नहीं करते हैं, fastag लेते हैं तो अगर आप गलत लेन में प्रवेश कर जाते हैं, जैसे कि बहुत सारे आपने लेन देखे तो गलत लेन में प्रवेश किया तो दोगुना शुल्क चुकाना पड़ेगा भैया, तो संभल के जाइएगा। क्या होता है कि अगल बगल कई बार हम ध्यान नहीं देते हैं, कई बार अलग लेन में घुस जाते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। इतने बूथों पर fastag अभी फ़िलहाल 523 बूथों पर काम का नहीं है ये, फ़िलहाल इस बात का ध्यान रखें कि दुगना शुल्क करना पड़ेगा और एक बैंक में आप जाएँ तो एक ही बैंक में सुविधा है रिचार्ज कराने की, ठीक। फ़ायदा क्या होगा, आपको पता है बहुत जल्दी जल्दी जो पास आउट हो जाएंगे वहाँ लेन से, तो ईंधन की बचत होगी पहला। दूसरा, कैश लेके आपको चलना नहीं पड़ेगा, सब कुछ डिजिटलाइज फॉर्म हो गया है, तो ये हो गया ऑनलाइन रिचार्ज की सुविधा, जल्दी से जल्दी आप सुविधा कर सकते हैं। और क्या आप सोच सकते हैं, तो पेमेंट इलेक्ट्रॉनिक है, जल्दी से जल्दी आपको कर लेना है, कैशबैक की सुविधा मिलेगी। हाँ, ये बात तो आपको क्लियर हो गई कि इलेक्ट्रॉनिक है तो आपको जल्दी से जल्दी पेमेंट मिल जाएगा। पहले क्या है, कैश काउंटर में रुकना पड़ता था, एक लाइन लगती थी लंबी सी, तो उसमें आपका ईंधन भी खर्च होगा, आपको ये तो पता है। तो आपका ईंधन यानी कि जो तीसरा पॉइंट है ना, वन टू आपको पता चल गया, तीसरा गवर्नमेंट है। चौथा पॉइंट यहाँ रख लीजिए, एनवायरनमेंट प्रदूषण जो होगा वो नहीं होगा, कम से कम होगा, बेहद कम होगा, क्योंकि अब जो है आपको जल्दी से जल्द आप लेन में पास हो जाएंगे, ठीक। तो आपने देखा पेमेंट की सुविधा बहुत जल्दी, कैशबैक, कैशबैक भी मिलेगा भाई अगर आप इससे करते हैं तो आपका पैसा रिटर्न भी हो गया एक प्रकार से, ठीक। तो ये एक बात है, दो और तीसरी बात आपने देखी इन्वायरो। चौथी बात देख ली, गवर्नमेंट में पारदर्शिता बढ़ेगी, रिकॉर्ड मेंटेन होगा, पूरा भविष्य की नीति बनानी पड़ेगी अगर नेशनल हाईवे से अगर रिलेटेड नीति बनानी है तो आपको ये भी पता चल जाएगा इन्वायरमेंट की अगर नीति बनानी है, क्योंकि आपको ये पता है कि यहाँ पास जो है कम से कम अब फ्यूल जल रहा है तो इन्वायरमेंट की नीति में भी ये सहयोग देगा एक प्रकार से कि हमने जो इतना जी एच जी इमिशन कम कर दिया है, एक प्रकार से हम यहाँ भी ये बता सकते हैं। तो आपके ने देखे चार पॉइंट जो कि पॉजिटिव लाभ है। नेगेटिव क्या होगा, अगर कुछ मालवेयर आप डाल देते हैं इस आर एफ आई डी में, यानी कि जो रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन है, तो आप जो है देखिए एक प्रकार का ध्वस्त हो जाएगा, आपके पैसे भी जा सकते हैं इसमें। तो अगर कोई बेहद खतरनाक या फिर चीन या फिर आप कहें अन्य देश, तो चीन का नाम लेना सही नहीं होगा, अन्य देश जो है वह मालेशिया सॉफ्टवेयर डाल सकता है, आतंकी, आतंकी गतिविधि वाले मालेशिया सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं। और एक जानते हैं एच डी एफ सी से खरीदा तो एच डी एफ सी से ही आपको शुल्क चुकाना पड़ेगा। तो ये बात थी किसकी, fastag के बारे में। कुछ <clears throat> सेकंड न्यूज़ में आई है, अमेरिका जो है भारत के लिए बड़ा महत्व है। क्या कौन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा मार्क एस्पर है साहब ये कह रहे हैं। तो क्या कुछ कह रहे हैं देखें, क्या कुछ जूम हो सकता है तो जूम करके देखते हैं। चीन देखिए, काम का पॉइंट जो है ना उसी को हम डिस्कस करेंगे भैया, यहाँ पास ऐसा है। तो आप जानते हैं कि अभी जो है ना अमेरिका के हिसाब से चीन जो है वो पहले नंबर पे जो है वह मुकाबले पे तैयार है, और न सिर्फ दोनों देशों की सेनाओं की लगा लगा क्यों ये हम बोल रहे हैं कि ये जो है चीन अमेरिका को दे रहा है ये टक्कर, क्योंकि सेनाओं की लगातार आधुनिक हो रहे हैं, स्पेस और साइबर अपनी क्षमता बढ़ा रहा है। इसके लिए दोनों ही देश ना केवल छोटों देशों की संप्रभुता खत्म कर रहे हैं। देखिए <clears throat> चीन और रूस बोल रहा है कि ये फिलहाल तो चीन के ऊपर फोकस करेंगे हम लोग, तो चीन जो है वो छोटे देशों की संप्रभुता का ख़त्म कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन कर रहा है। कहने का मतलब ये है कि आप देख रहे होंगे कि चीन जो है अपना जहाज़ वहाज जो है वो कहीं भी घुसा देता है। आप देखेंगे इंडोनेशिया में जो है अभी चल रहा था इंडोनेशिया से मसला कि इंडोनेशिया में इन्होंने अपना जहाज़ लेके चले गए थे, भारत में भी अपना जहाज़ लेके आया था, बात अलग है कि वो रिसर्च उन लोगों ने बोलने लग गए। दूसरी बात आप देखेंगे कि ये जो है नाइन डैश लाइन है, एक अपना फॉलो करता है चीन। नाइन डैश लाइन के अंतर्गत ये जो है अपनी जो सॉवरेनिटी ये जो छोटे देश होते हैं उनके ऊपर भी लगा देता है। तो वो जो नाइन डैश लाइन है समुद्र में है, और नाइन डैश लाइन के तहत चीन जो है अपना बोलता है दक्षिणी चीन सागर है, और दक्षिणी चीन सागर जो है इस पे जो है नाइन डैश लाइन फॉलो करता है कौन, चीन अपना। तो इसमें के अंतर्गत जो छोटे देश है ना उनकी समुद्री सीमा जो उनसे लगी हुई है वो उसको नकार देता है और बोलता है कि ये चीन का दक्षिण सागर का हिस्सा है। तो नाइन डैश लाइन का है, इसलिए आप बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय नियम कानून का उल्लंघन कर रहा है। तो आपने देखा कैसे ये चीन जो है वह संप्रभुता का उल्लंघन करता है। आपने देखा स्पेस वॉर और आधुनिक क्षमता से रिलेटेड हो गई है क्या सेना है उसकी चाइना की, और साथ ही आप देखेंगे ओ बी ओ आर यानी कि one belt one road initiative के तहत जो है वह चीन एशिया, यूरोप और अफ्रीका में अपने जो है मजबूत कर रहा है स्थिति को। तो एक प्रकार से जो है यह चीन अमेरिका के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। और हिंद महासागर और कहाँ हिंद और प्रशांत महासागर क्षेत्र में बेरोक टोक आवागमन के लिए ही भारत का साथ देना चाहता है अमेरिका। तो जो अंतिम पॉइंट है वही जो है ना एकदम समझ लीजिए आपने सिक्सर मार दिया है यहाँ पास। तो आप बताएंगे कि हाँ चीन ये ये काम कर रहा है, ये नेगेटिविटी है आपकी यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हैं। और पॉजिटिविटी क्या है यहाँ पास, एक अंतिम जो सिक्सर मारने की बात कही गई है वो ये कि इस चीज़ को स, जो है संभालने के लिए अमेरिका जो है वह चाहता है भारत का साथ, ताकि हिंद प्रशांत महासागर में बेरोक टोक हो सके आवागमन और अंतर्राष्ट्रीय नियमों का पालन हो सके। ठीक, तो अंतर्राष्ट्रीय नियमों का पालन।